चलिए आप गीता पे हात रखकर कसम खाईए कि आप जो भी कुछ कहेंगे सच कहेंगे सच के सवा कुछ नहीं कहेंगे ठीक है बुलाईए गीता को अरे बेखूप हो क्या यार ये गीता पे हात रखकर कसम खाओ आप जो भी कहेंगे सच के सवा कुछ नहीं कहेंगे हो गया जाओ अरे यार एकदम बेखूप हो का ऐसा आप बोलो अरे सस्ते वकील मैं ही तु बोला हूँ ए तु जा भाजा आडर आडर जसाब ये कट घरे में खाड़ा बेखूप चूतिया सुवर जैसा अदमी असल में ये बहुत ही खतरनाग मुझरीम है इसने कद्दु सिंग को दिवाली वाले दिन बम फेक कर जान से मारने की कोशिस की और ये मैं साबित करके रहूंगा अरे जसाब इसमें क्या साबित करना है उस दिन दिवाली तर सब पडाका फोड रहे थे हम भी फोड दिये पडाका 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 क्या होता है पडाका नहीं जानते हो का नहीं पडाका होता है अरे यार तुम अकील कैसे बन गए है पडाका ही तो होता है हाँ ठीक है हम ग अरे यार तुम लोग क्या पढ़ा की पढ़ा का लगा रखे हो यहां केस लड़ने आ हो या दिवाली मनाने अब तुम नीचे क्या देख रहे हो केस लड़ो अच्छा लड़े तो मेरा सबसे पहले गवाह है मिश्टर पीके अब यह कौन है पीके मैं हूँ चत साब मैं हूँ ओकिल साब मैं हूँ अरे हाँ हाँ मालूम है नाचो मत हाँ तो मिश्टर पीके मेरे सवालों का सही सही उत्तर देना है आप अकील हो एलो अरे ये गुर्बक कम था जो दूसरा आ गया पांग का के आए हो का है अरे यार मैं यहां खाड़ा हूँ अदालत में काला कपड़ा पहना हूँ तो अकीली वहूँगा ना यह बात तो बिल्कुल गलत है हो सकता हो आप जादुगर हो या फिर हो सकता है आ आप सवालों का सही सही उत्तर पूछ रहे हैं आप टीचर हो अरे यार टीचर लोग काला कपड़ा इतना लंबा नहीं पहनते तो फिर आप जादुगर हो ना है ना है ना अरे यार मैं समझ नहीं पा रहा हूँ तुम लोग यहां केस लड़ने आ हो आम मदारी दिखाने I'm sorry मेलोड तो मिस्टर पीके आप अदालत को यह बताएं यह कालिया आपके क्या लगते हैं मेरा दोस्त है जह साब कालिया मेरा दोस्त है वकील साब कालिया मेरा दोस्त है मेरा भाई है और पढ़ने हम लोग साथ जाते है और मेरा साथ कभी ने छोड़ता ओके खेलना कूदना मार करना अरा हाँ यार हाँ खेलना, कूदना, मार पीट करना और लड़कियों को किड्नाइप करना नहीं नहीं लड़कियों को किड्नाइप नहीं करते हैं पटाते हैं अरे यार अब क्या बताया है ऐसा ऐसा गवाह लोग ढोड़के लाते हैं यह गवाह है कि गदा अरे यार तुई अपना डंडा पकड़ के सीधे खड़ा रहा हुआ हाँ तो मिस्टर आ लिया नाम के साथ मत खेलना ओ सोरी तो मिस्टर कालिया आपके वकील कहां है हाँ तुझे साथ पता ये क्या काम है अरे काम क्या किस लड़ो और क्या ओच अच्छा हाँ भूल गई मैं भी कितना पागल हूं हाँ तो आप अदालत को ये बताइए आपका पूरा नाम क्या है जी मेरा नाम कालिया है ये आपका पूरा नाम है हाँ ये पूरा का पूरा मेरा ही नाम है हाँ तो जे साब कालिया इनका पूरा का पूरा नाम है इसे नोट दिया जाए नोट दिया जाए पाक ओ मैं भी कितना पागल हूं इसे नोट किया जाए हाँ तो कालिया जी आप अदालत को ये बताईए कि जिस दिवाली था आप कौन-कौन से पढ़ा के फोरे थे उस दिन मैं सबसे पहले चचुंदर जलाया था चचुंदर सब क्या जलाने पर एक ही जगे गोल-गोल नाशता है अबे जकरी चकरी ओहां चकरी जलाया था और उसके बाद एक हां लाला च्वाप फोड़ा था और एक मिर्चा चाप और याग मूर्गा चाप अब यार तू जब कद्दू के घर के तरब गया था तो अहां कुल से पढ़ा का फोड़ा था अरे जस्टा बहुत तक पहुंशते पहुंशते मेरे पास पढ़ा का इन आई बचा था तो फोड़ूंगा क्या मैं बता देता हुना अरे इधर आओ हम बताते हैं हम लोग क्या हो जब रेस्टूरेंट में जाते हैं तो बेटर लोग आके पूछते नहीं है ओडर ओडर मतलब आपको क्या क्या चाहिए ओच्छा जस्टा दो बरगर चार समोसे दो प्लेट चाउमीन तुम दोनों अपना बखवास बंद करो और ना अब्जक्शन अब पीके हो जजज है उसे अब्जक्शन वो लग फासी पे लटका देगा ए इधर देखो नाम क्या तुम्हारा पीके हां तो पीके जो सिर पे काटे हुगे हैं ना चिलवा दूंगा मुझसे अगर वो उची वाज में बात करेगा हाँ तो मिस्टर कालिया जी आप जब कद्दू सिंग के घर पर थे तो ये पीके ने क्या देखा वहां अब देखिया आप लोग से तो जूट नहीं बोलूंगा मेरे पास एक बं बचा था उस समय पीके ने देखा मेरे हाथ में एक रसरी वाला बं था मैं जल्दबाजी में आग लगा कर पीछे फेक दिया अब मुझे क्या पता मेरे पीछे कद्दू बैड़कर ओल छिल्ला है अच्छा इसका मतलब आपने जान भूज कर बं पीछे नहीं फेका था मैं मानता हूं कि बं फेकते वक पीछे आपने नहीं देखा था तो इससे सावित क्या होता है यहीं कि अगड़ीया ने कियांसे चाहिंगЙ जस्जाब अब आपी बोलिए बोलिए चलो केस जीत गए हम लोग चलो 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 अरे आप भैसला तो सुमा में दो अरे जस्जाब रोको इनको रोको आपको नहीं पता है ये लोग जान से मारने की कोशिश दी थी कतुसे इनको आप तो क्या मानून अब जानते हैं ऐसा नहीं हो सकता किस में जीते हैं गलती किये हैं